वेलकम बैक दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डीटेल कंपेरेशन करने जा रहे हैं टारट इक और इवी के बेस मोडल्स XE और XM के बीच में जहां पर आपको इन दोनों ही वेजिएंस की बीच में टोटल साथ डिफरेंसिस देखने को मिल जाते हैं बात करें अगर प्राइस डिफरेंस की तो एक शोरूम कॉस्ट पर आपको इन दोनों ही वेजिएंस की बीच पचास हजार रुपे का डिफरेंस देखने को मिल जाता है तो आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि इस 50,000 रुपे एक शोरूम कॉस्ट डिफरेंस पर आपको इन दोनों ही वेजिएंस की बीच में फीचर का कौन कौन सा डिफरेंस देखने को मिल जाता है तो दोस्तों सबसे पहरा डिफरेंस आता है म्यूजिक सिस्टम का XM वेरेंस के अंदर आपको मैन्वल टाइप हर्मन वाला म्यूजिक सिस्टम दिया गया है जिसके अंदर आपको FM, USB और Bluetooth की connectivity मिल जाती है जबकि Base Model XE के अंदर आपको कोई म्यूजिक सिस्टम नहीं दिया गया दूसर डिफरेंस आता है स्पीकर्स का तो XM वेरेंस के अंदर आपको हर्मन वाले ही चार स्पीकर्स दिये जाते हैं जो कि चारों दर्वाजों में लगे होते हैं जबकि XE वेरेंस के अंदर आपको कोई स्पीकर्स भी नहीं मिलता तीसर डिफरेंस आता है पावर विंडोस का XM वेरेंस के अंदर आपको चारों पावर विंडोस दी गई हैं फ्रेंट में भी धियर में भी जबकि XE विरिनकंदर आपको सिर्फ फ्रन्टू पाउर विंडोज ही मिलती है रियर में आपको मैन्वल ओपरेशन ही दिया गया है चौथा डिफेंस आता है सेंटर डॉर लॉकिंग का तो XM विरिनकंदर आपको फिलिप की के साथ रिमोट सेंटर लोकिंग दी गई है जो कि XE विरिनकंदर आपको नहीं मिलती पांचवा डिफेंस आता है दोनों के वील कवर्स का तो XM विरिनकंदर आपको स्टील निम्ट के साथ वील कवर्स भी दिया जाते है जो कि XE variant के अंदर आपको नहीं मिलते सटर डिफेंस आता है पार्किंग असिस्ट का तो XM variant के अंदर आपको reverse parking sensors के साथ manual music system के अंदर infographic display भी दिया गया है जो कि XE variant के अंदर आपको नहीं मिलता यहाँ पे आपको सिर्फ वोसिर्फ sensor सी दिये गए है जो कि XE variant के अंदर आपको नहीं मिलता तो दोस्तों यह थे साथ डिफेंस इन दोनों ही वीरिंस के बीच में उम्मीद करते हैं अब आपको इन दोनों ही वीरिंस के बीच का confusion दूर हो गया होगा वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स वर वाचिंग कमपेर करो